नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट योगेश कुमार और आप देख रहे हैं classroom E learning, E stands electrical. आज का जो हमारा टॉपिक है तो उस टॉपिक का नाम है formation of 3510 rectifier. तो 3510 का मतलब क्या है, Rectifier का फॉर्मेशन कैसे होता है, तो उसके बारे में हम वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले Rectifier का इंटरनल स्ट्रक्चर कैसे होता है तो उसके बारे में हम पहले जान लेते हैं। सामने आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो प्रकार के Rectifier दिखते हैं। एक जो प्रकार है केबीपीसी और दूसरा प्रकार जो है केबीपीसीडब्ल्यू। तो इसका मतलब हम पहले जान लेते हैं या अंतर उसके बारे में जान लेते हैं। अगर Rectifier के ऊपर ऐसे पिंस या लग्स रहेंगे तो उसको बोलते हैं केबीपीसी। अगर Rectifier के ऊपर ऐसे वायर के लीड्स रहेंगे तो उसको बोलते हैं केबीपीसीडब्ल्यू। तो डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, वायरिंग लीड्स। एक बार वापस रिपीट करता हूँ, अगर Rectifier के ऊपर ऐसे पिंस या वायर के लीड्स, सॉरी वायर लीड्स नहीं, लग्स रहेंगे तो उसको बोलते हैं केबीपीसी। और Rectifier के ऊपर ऐसे वायरिंग के लीड्स रहेंगे तो उसको बोलते हैं केबीपीसीडब्ल्यू। तो डब्ल्यू का मतलब क्या होता है, वायरिंग लीड्स। ये होता है दोनों में अंतर। ये हुआ Rectifier का इंटरनल स्ट्रक्चर। यहाँ पे आपको चार पिंस दिखते हैं या आप उसको वायरिंग लीड्स भी बोल सकते हैं। मतलब आपके सामने जैसा Rectifier रहेगा तो उसके हिसाब से आप उसको पढ़ सकते हैं। ये हुआ केबीपीसी मतलब वायर पिंस वाला हुआ और ये हुआ वायरिंग लीड्स वाला हुआ। यहाँ पे आपको देखो पॉजिटिव निगेटिव और एसी सप्लाई, यहाँ पे देखो पॉजिटिव निगेटिव और ये एसी सप्लाई। तो ये हुआ दोनों में अंतर। उसके बाद हम जान लेते हैं कि 3510 का मीनिंग क्या है। 35 का मतलब एम्पियर और 10 का मतलब वोल्टेज। तो हम 10 को कन्वर्ट करेंगे किसमें, हज़ार में। तो वो Rectifier उसका रेटिंग कैसे होगा कि 35 एम्पियर और 1000 वोल्ट। अगर समझो उसके बजाय 3505 होता है तो उसको पढ़ेंगे कैसा, 35 एम्पियर 500 वोल्ट। अभी जो हम Rectifier का जो स्टडी करने वाले हैं या जो प्रैक्टिकल करने वाले हैं या फॉर्मेशन करने वाले हैं, तो ये जो Rectifier है कौन सा है, 3510, मतलब क्या 35 एम्पियर और 1000 वोल्ट तक ये Rectifier चल सकता है। तो ये हुआ Rectifier का इंटरनल स्ट्रक्चर। उसके बाद हम जान लेंगे कि Rectifier के फीचर्स और मैकेनिकल डेटा। मतलब अभी जो हम Rectifier का स्टडी करने वाले हैं तो उसका ये फीचर्स और मैकेनिकल डाटा आप पढ़ सकते हैं वीडियो पॉज करके। ये है 3510 Rectifier. इसको आप गौर से देखेंगे तो इसके ऊपर आपको चार पिंस दिखेंगे। पिंस को लग्स भी हम उसको बोलते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ ये Rectifier कौन सा है, केबीपीसी, और इसका रेटिंग कौन सा है, 3510। 3510 का मीनिंग तो मैंने आपको बताया ही है, फिर भी वापस एक बार बताता हूँ, 35 एम्पियर और 1000 वोल्ट।
तो आगे देखेंगे Rectifier का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो फॉर्मेशन देखने के लिए, फॉर्मेशन का मतलब ये होता है कि Rectifier कैसे बनाया जाता है। तो ये फॉर्मेशन देखने के लिए हमको थोड़ा Rectifier को डैमेज करना पड़ेगा। एक तो हैमर से करो या थोड़ा मोमबत्ती जला के उसको हम थोड़ा जलाएंगे तो तभी पता चलेगा ये Rectifier के अंदर क्या-क्या है, मतलब Rectifier कैसे बनाया जाता है। अभी थोड़ा हम देखेंगे कि मोमबत्ती की सहायता से उसको हम थोड़ा गर्म करके, हीट करके उसको थोड़ा डैमेज करेंगे। जब ये Rectifier हम डैमेज करेंगे तभी उसके अंदर से एक सफ़ेद कलर का पाउडर का कोटिंग निकलेगा या पाउडर निकलेगा। तो पाउडर किस लिए होता है कि अगर Rectifier को हम सप्लाई में लगाएंगे तो सप्लाई में क्या होता है कि ज़्यादा हीट तैयार होगी, तो वो हीट को कम करने के लिए ये पाउडर का कोटिंग या पाउडर उसमें लगाई जाती है। अभी Rectifier का उपयोग किस लिए किया जाता है ये सबको मालूम है। तो Rectifier का उपयोग AC to DC supply convert करने के लिए Rectifier का उपयोग किया जाता है। तो ये देखो, आप देखेंगे वीडियो में तो इसको सफ़ेद पाउडर इसमें से मतलब बाहर आ रही है। तो ये पाउडर का इस्तेमाल क्यों होता है आपको मैंने बताई है। बाकी जो है आपको मैंने बताया मेटल की बॉडी है, जो पिंस है या लग्स है वो भी मेटल के ही है। और ये पिंस के अंदर मतलब अभी जब Rectifier हम जब उसको अभी पूरा ओपन करेंगे या पूरा खोलेंगे तभी मतलब बताएंगे कि उसमें क्या क्या है। अभी Rectifier में क्या होता है आपको मालूम ही है कि उसमें Diode होते हैं। तो कितने Diode होते हैं, चार Diode होते हैं, सबको मालूम ही है। Diode में एक जगह होता है एनोड, दूसरी जगह होता है कैथोड। तो चारों Diode एक साथ करके एक ब्रिज तैयार किया जाता है, तो उसको Bridge Rectifier बोलते हैं। अभी देखो इसमें से अभी ये इसको डैमेज करके इसमें से अभी Diode निकला, ये देखो ये Diode है। और दूसरा इसमें ऐसे कितना चार Diode रहेंगे डैमेज करते करते करते। देखो चार डैमेज, चार डैमेज नहीं, चार Diode उसमें से आएंगे। ये जो Diode जो है मेटल Diode बोलते हैं इसको। और ये मेटल Diode पे क्या किया जाता है, सिलिकॉन का मटेरियल का यूज़ किया जाता है। तो इसको क्या बोलेंगे, सिलिकॉन मेटल Diode बोलेंगे, या उसको मेटल Rectifier भी उसको हम बोल सकते हैं। अभी चार Diode कैसे दिखते हैं वो हम अभी जान लेंगे। ये देखो ये Diode हुआ, ये आपको दिखेंगे कि इसमें मेटल का बॉडी हमने इसका अलग किया। ये देखो, ये दो Diode दिखे आपको। और जो काला कलर का दिख रहा है उसको बोलते हैं सिलिकॉन। जो सर्कल जो है, सर्कल के अंदर काला कलर का एक एक मटेरियल है तो उसको बोलते हैं सिलिकॉन। मतलब ये Diode जो Diode नहीं, ये Rectifier जो है कौन सा हुआ, सिलिकॉन मेटल Rectifier हुआ। ये देखो, पहला Diode, दूसरा Diode, ये टोटल चार Diode आप, Diode आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो एक साइड में रहेगा एनोड, एक साइड में रहेगा कैथोड। एनोड में रहेगा पॉजिटिव चार्ज, कैथोड में रहेगा निगेटिव चार्ज। ये चारों Diode एक साथ मिला के क्या होगा, एक ब्रिज तैयार होगा, तो उसी को बोलते हैं क्या, Bridge rectifier. और ये Bridge Rectifier मतलब ये जो चारों Diode है ये किसमें बना है, एक मेटल के बॉक्स में इसको क्या गया बनाया गया है। अभी देखो ये Rectifier ऐसे ही आपको कैसे बनता है मेटल के बॉक्स में, वो आपको दिखेगा सामने। तो ऐसे Rectifier बनता है। तो इसी को बोलते क्या है, three five one zero metal rectifier या सिलिकॉन Rectifier. अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।